हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए कोन का नेक्स्ट लेक्चर लेके आया हूं और इस लेक्चर में मैं आज आपको केवल एक ही क्वेश्चन करा पाऊंगा क्योंकि वो क्वेश्चन काफी बड़ा है और हर साल लॉन्ग क्वेश्चन के आधार पर वो हर साल एग्जाम में आता है, इसीलिए वो क्वेश्चन कराना आपके लिए बहुत जरूरी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर राइटर की बुक में वो क्वेश्चन जरूर मिलेगा क्योंकि एग्जाम में लगभग कई बार रिपीट भी हो चुका है। तो चलिए देखते हैं कि वो कौन सा क्वेश्चन कौन सा है। चलिए तो क्वेश्चन सामने आ गया है, पढ़ते हैं, समझते हैं और फिर इसे सॉल्व करते हैं। यही क्वेश्चन है जो कई बार एग्जाम में रिपीट हो गया है, लॉन्ग क्वेश्चन में आता है ये। Prove that under root f x plus minus under root g y plus minus under root h z equal to zero represent a cone. सबसे पहले हमें यह देखना है कि ये इक्वेशन वास्तव में कोन की है। कोन की इक्वेशन हम कैसे पहचानेंगे कि जो कोन की इक्वेशन थी वो एक्स वाई जेड में थी और सेकंड ऑर्डर में थी और होमोजीनियस थी। अगर ये एक्स वाई जेड में होमोजीनियस में सेकंड डिग्री की इक्वेशन बन जाती है तो हम दावे के साथ कहेंगे कि वास्तव में ये एक कोन की इक्वेशन है। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा वो देखिए। Under root f x plus under root g y plus under root h z equal to zero. इसमें या तो आप प्लस का साइन ले सकते हैं या माइनस का, एक साइन लेके चलिए जो आपको पसंद हो। इस वाले को इधर माइनस में ले जाइए तो under root f x under root g y minus under root h z, दोनों ओर का स्क्वायर करने पर स्क्वायरिंग बोथ साइड, इसका स्क्वायर करेंगे तो एफ एक्स, इसका करेंगे जी वाई प्लस दोनों पदों की गुणा का दूना तो two under root f x into g y, इधर स्क्वायर करेंगे तो एच जेड। यहां तक कोई परेशानी? इसका होल वर्क खोलोगे ये आएगा, इससे ये कट जाएगा। इसे माइनस में ले जाओ, इसे इधर लाइए तो f x g y minus h z equal to minus two under root में एफ एक्स जी वाई। फिर दोनों ओर का दोबारा स्क्वायर करिए, अगेन स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों ओर का फिर वर्क करने पर a plus B पे माइनस सी का होल स्क्वायर, डायरेक्ट खोल रहा हूं, इसका वर्क करेंगे आप एफ स्क्वायर एक्स स्क्वायर, फिर जी स्क्वायर वाई स्क्वायर, फिर h square z square, plus के two a b, two f x g y minus two b c minus के two g y h z minus two c a, तो two f x h z.
क्लियर? स्क्वायर समझ में आ गया होगा। A plus B minus C का whole square, A square plus B square plus C square plus के two A B minus two B C minus के टू सी ए। इधर का करेंगे तो यहां फोर और यहां आएगा F X G Y, under root हट जाएगा। आइए एक बार फिर सॉल्व करते हैं इसे। F square x square plus के G square Y square plus H square Z square, यहां है एफ एक्स जी वाई, यहां भी एफ एक्स जी वाई। इसे जब इधर लाओगे तो यहां टू, यहां फोर, तो यहां माइनस के टू बच जाएंगे क्योंकि इधर आके ये माइनस का फोर हो जाएगा। तो माइनस के two F G X Y minus के two G H Y Z minus के two F H Z X equal to zero. एक बार और सही तरह से लिख दूं, वैसे तो यही बहुत है, एक बार और लिख देते हैं। F square X square G square Y square H square Z square, Y Z आता है minus two G H Y Z, फिर जेड एक्स आता है two F H Z X, फिर एक्स वाई आता है minus two F G X Y equal to zero. अब एक बात बताओ, यही कौन की इक्वेशन हो गई, कैसे? A X square plus B Y square plus C Z square plus two F Y Z two G Z X two H X Y. देखो यहाँ एक्स वाई है, जेड एक्स है, वाई जेड है, X square Y square Z square, और दो दो डिग्री है, इसका मतलब ये सेकंड डिग्री की भी है और होमोजीनियस है, इसीलिए वास्तव में ये रिप्रेजेंट कर रही है कौन की इक्वेशन को। तो इसे मैं यहां नंबर वन डाले देता हूं, इसको लिख रहा हूं मैं which is is homo which is homogeneous of second degree in X Y Z. इसीलिए यहां लिख देता हूं, नहीं दिखाई दे रहा हो, equation first represent as a cone. तो यहां तक केवल मैंने ये प्रूफ किया है यहां तक कि ये इक्वेशन वास्तव में कौन की इक्वेशन है, क्योंकि सेकंड डिग्री की है और होमोजीनियस है। कौन की इक्वेशन पता तो है, नहीं पता तो आप लेक्चर वन देखें, वहां मैंने डिटेल में प्रूफ करके दिखाया है, विद डायग्राम के बताया है। ठीक है, तो चलिए आगे पढ़ते हैं। इसके बाद क्या है, cone that Touch the coordinate planes. अब ये हम कैसे प्रूव करें कि वास्तव में ये टच कर रही है? अगर मैं इस प्लेन को एक्स एक्सिस पे टच करता हूं तो जिस एक्सिस पे हम टच करते हैं उसका मान जीरो रखते हैं। तो ये जो कोन की इक्वेशन है इसको मैं एक्स एक्सिस पे रखूंगा, अर्थात इसमें एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे। जीरो रखने के बाद जो बचेगी इक्वेशन वो परफेक्ट स्क्वायर बन गई। तो हम दावे के साथ कहेंगे कि ये कोन की इक्वेशन प्लेन को एक्स एक्सिस पर टच कर रही है। चलिए, तो ये मैंने आपको प्रूफ करके दिखा दी थी कि ये होमोजीनियस की इक्वेशन है सेकंड डिग्री की एक्स वाई जेड में, इसलिए रिप्रेजेंट कर रही है कोन को। आगे कह रहा है that touches the coordinate planes. ये इक्वेशन को मैं एक्स एक्सिस पर टच कर रहा हूं, तो लिख रहा हूं equation second meets the plane. Equation second ये वाली meets the plane x equal to zero. आइए इसमें x बराबर जीरो रखेंगे तो यहां बचेगा g square y square plus h square z square minus two g h y z, ये जीरो ये जीरो। यहां तक कोई परेशानी? हमने यहां क्या देखा, ये बन गया g y minus h z का whole square equal to zero. इसका मतलब ये परफेक्ट स्क्वायर है, तो मैं यहां लिखे देता हूं which is perfect square. It follow that the plane x बराबर जीरो मीट्स इक्वेशन सेकंड। कहने का मतलब यह है कि जब ये परफेक्ट स्क्वायर आ जाए x बराबर जीरो रखने पर, तो हम दावे के साथ कहेंगे कि ये इक्वेशन जो सेकंड है ये x axis पर टच कर रही है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर आ गया, which is perfect square. It follow that the planes x बराबर जीरो मीट्स या टच इक्वेशन सेकंड। सिमिलरली इसी प्रकार y and z बराबर zero also touch the equation second. इस एक ही सॉल्व करते हैं, बस उसको सिमिलरली लिख देते हैं। आप, मैंने यहां x बराबर जीरो रखा था, आप यहां y बराबर जीरो रखते हैं तो वो भी परफेक्ट स्क्वायर आएगा, z बराबर जीरो रखोगे तो भी परफेक्ट स्क्वायर आएगा। अगर आप बीएससी के साथ साथ कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो मेरा सेकंड चैनल आपके लिए बहुत ही यूजफुल है। मेरे सेकंड चैनल का नाम है entrance exam by BP sir. वहां मैं कॉम्पिटिटिव वीडियो डालता हूं, जैसे एसएससी, CGL, bank PO, लेखपाल, अग्निवीर, अर्थात जो मैट्रिक लेवल का मैथ है, हाई स्कूल और नाइन्थ और एट्थ क्लास के जो मैट्रिक्स हैं, मैथ है, वो पूरा सॉल्यूशन करके देता हूं और जीरो लेवल से लेकर प्लेलिस्ट बनाता हूं और लगभग हर प्लेलिस्ट में 10 से 15 वीडियो में डालता हूं। ठीक है, चलिए तो इसका थर्ड पार्ट देखते हैं। अब ये आगे क्या पूछ रहा है, and that the equation to reciprocal cone is, ये मुझे प्रूफ करके दिखाना है कि इस इक्वेशन की ये Reciprocal Cone है। तो इसको मैंने ये प्रूफ करके पहले ही रख लिया था, अब मैं इसकी कंपेयर कर रहा हूं, फिर Reciprocal Cone की इक्वेशन लिखूंगा और फिर इसे सेट करके दिखाऊंगा। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले कोन की इक्वेशन सेकंड डिग्री में एक्स वाई जेड में क्या होती थी, चलिए मैं लिख रहा हूं, A X square plus B Y square plus C Z square plus two F Y Z plus two G Z X plus two H X Y equal to zero. ये होती थी कोन की इक्वेशन। आइए पहले इससे इसकी कंपेयर कर लेते हैं, बाद में लिखेंगे Reciprocal Cone की equation. Is compare by second equation. तो यहां a इक्वल क्या है, एफ स्क्वायर, बी इक्वल है जी स्क्वायर, सी इक्वल है एच स्क्वायर। यहां एफ इक्वल क्या निकलेगा, माइनस के जी एच, जी इक्वल निकलेगा माइनस के एफ एच और एच इक्वल निकलेगा माइनस के एफ जी। ये मिल गए। अब तुम्हें यह भी पता हो गई कि ये इक्वेशन होती थी। अब हमें Reciprocal Cone की इक्वेशन मालूम होनी चाहिए। इससे पहले लेक्चर में, जस्ट इससे जो पहला लेक्चर है उसमें मैंने रेसिप्रोकल की फिगर, डायग्राम सब बड़े प्यार से बताया है कि कैसे हम निकालते हैं। तो ढंग से अगर देखना है तो एक बार उस लेक्चर को जरूर देख लेना, जस्ट इससे पहला लेक्चर है, लेक्चर 5 है। ठीक है, तो चलिए अब हमें Reciprocal Cone की इक्वेशन मालूम होनी चाहिए। इक्वेशन ऑफ Reciprocal Cone तो क्या होती थी, मैं यही लिखे देता हूं, A X square B Y square C Z square two F Y Z two G Z X plus two H X Y equal to zero, ये होती थी। इसी में केवल कैपिटल। अब ए बी सी की वैल्यू हम कैसे निकालें, ये मैंने बड़े प्यार से बताया है और यहां भी लिख रहा हूं। ए की वैल्यू होती है B C minus F square, B की value C A minus G square, C की value A B minus H square, capital F की value G H minus A F, capital G की value F H minus B G और कैपिटल एच की value F G minus C H. सारी वैल्यू रख दीजिए, आंसर तैयार। आइए सबसे पहले ए की वैल्यू रखते हैं B C minus F square.
बी की जगह पर एक तो जीरो, जी स्क्वायर और सी स्क्वायर डायरेक्ट लिख रहा हूं, देख लीजिए B C G square H square minus F square F square करोगे तो जी स्क्वायर एच स्क्वायर, ये तो कट गए। क्लियर। अब सिमिलरली करे देता हूं, बी और सी बराबर भी जीरो आएगा। इसी प्रकार आइए अब हम एक एफ बराबर निकालते हैं। एफ बराबर है G H minus A F. G की वैल्यू कहां है, माइनस के एफ एच, एच की वैल्यू कहां है, माइनस के एफ जी, तो प्लस के F square G minus A की वैल्यू ये रही एफ स्क्वायर और एफ की वैल्यू ये रही माइनस के जी एच, तो प्लस के जी एच। हमने यहां क्या देखा, सेम है, तो ये आ गया two F square G H. आपने एफ की वैल्यू निकाली तो एफ स्क्वायर, जी की वैल्यू निकालोगे तो क्या होगा, two G square F H हो जाएगा, और एच की वैल्यू निकालोगे तो two H square F G. अब हमारे पास सारी वैल्यू तैयार हैं, A B C F G H, इन सब की वैल्यू कहां रखोगे, इस वाली इक्वेशन में। ये इक्वेशन मैंने अब आपकी थर्ड बना दी। तो देखो यहां ए की वैल्यू जीरो, बी की जीरो, सी की जीरो, यहां तक तो जीरो हो गया, केवल टू। कैपिटल एफ की वैल्यू बताइए, कैपिटल एफ की वैल्यू ये रही two F square G H. अब वाई जेड प्लस टू, जी की वैल्यू बताइए, जी की वैल्यू ये रही two H square F G Z X plus two, H की वैल्यू बताइए, एच की वैल्यू तो ये गलत लिख दिया मैंने, ए यहां से मिटा रहे हैं। टू जी की वैल्यू कहां है, ये रही two G square F H, two G square F H और एफ एच लिख दिया Z X plus two H की वैल्यू कहां है, ये रही, तो two H square F G और X Y equal to zero. फिर समझ लीजिए, देखिए कि मल्टीप्लाई टू इंटू टू है, तो टू एफ की वैल्यू में F square G H, G की वैल्यू में जी स्क्वायर एफ एच और एच की वैल्यू में एच स्क्वायर एफ जी है। अब इसमें से क्या क्या कॉमन है वो कॉमन लेके जीरो में भेज दो। एक तो टू टू जा फोर कॉमन आएगा, यहां लिखे देता हूं, और एक एफ जी एच कॉमन आएगा, यहां बचेगा केवल एफ वाई जेड, यहां बचेगा जी जेड एक्स, यहां बचेगा H X Y equal to zero. ये सब जीरो में गया तो क्या बचा, F Y Z G Z X H X Y equal to zero, यही आपका प्रूफ है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा था, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन में कौन में से तो हंड्रेड परसेंट आता है। एक बार देख लो, दो बार देख लो, तीन बार देखो। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो, तभी मेरी आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेगी। और अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना। अगर आपने अपने एक फ्रेंड को शेयर कर दी तो समझूंगा आपने मुझे दक्षिणा में कुछ ना कुछ जरूर दिया है।